जितने भी देश दुनिया में महान हुए उनकी प्रस्ट भूमी में कहीं न कहीं सिक्षा का योगदान रहा। राजनीति में आकर सिक्षा का विकास मेरा सर्वोत्तम उद्देश है। डॉक्टर सरपली राधा कृष्णन जी कहते थे कि दो छेत्रों में देश के अच्छे दिमागों को आगे बढ़ना चाहिए। एक सिक्षा और एक राजनीति। जहिंद फ्रेंट्स, सबसे पहले मैं आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी के सर प्रमुक अर्विन केज जिवाल जी, मनीश सशोधिया जी, सब को सहिर्दे से धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने मुझे राजनीति में आकर सिक्षा के लिए काम करने का अवसर दिय है, सिक्षा एक ऐसा माध्यम है, जो परिवार, समाज और राष्ट की आत्मा है, जितने भी देश दुनिया में महान हुए, उनकी प्रस्ट भूमी में कहीं न कहीं सिक्षा का योगदान रहा, तो मैं आज अपनी इस राजनीतिक पारी की शुरुआत पर आप सबसे ये बात साजा करना चाहता हूँ, जैसा कि हमारे नेता मनीश सौधिया जी ने कहा कि अगर मुझे राजनीति और सिक्षा में से कुछ चुनना हो, तो मैं इस चित तोर पर सिक्षा को चुनूँगा, ऐसा ही कुछ उद्देश मेरा भी है, और राजनीति में आकर सिक्षा का विकास मे आपने आम आपनी पार्टी की जो सिक्षा का विकास धारा है, सिर्फ उसमें एक आप पॉइंट अगर आप देख लें, कि 97% रिजल्ट है 12th का, गौर्मेंट स्कूल का, एक साल में तो 99% आया था, एक साल में 99%, 2015 में सिर्फ 15 लड़कों ने, गौर्मेंट स्कूल के लड़क और मेरा यही कहना है, मैं तो हमेशा यह नारा देता हूँ कि सिक्षा शेरनी का दूद है, जो पीएगा वो दहाड़ेगा, और डॉक्टर सरपली राधा कृष्णन जी कहते थे कि दो छेत्रों में देश के अच्छे दिमागों को आगे बढ़ना चाहिए, एक सिक्षा और राजनीती, थोड़ा सा सस्पेंस बना रहने दीजिये, आने वाले दिनों में रोलाउट करेंगे, आपको बता देंगे, सबसे पहले आपको बताएंगे, थेंक यू, थेंक यू